आप सभी का studyiq पर स्वागत है। I am doctor Ranjeeta और आज हम पढ़ने जा रहे हैं साइंस NCERT Class 6 के Chapter 9 के बारे में। इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे अबाउट द लिविंग ऑर्गेनिजम्स और एंड देयर सराउंडिंग्स, मतलब कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं और वो किस सराउंडिंग में रहते हैं, उनका हैबिटेट क्या है, उसके बारे में हम डिटेल में इस, इस चैप्टर में पढ़ेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। ऑर्गेनिजम्स, यहाँ पे ऑर्गेनिजम्स दिखाए गए हैं। This is a piece of bread और समथिंग जिसके, जिसके ऊपर एक फंगस ग्रोथ होना शुरू हो गई है। तो सबसे पहले हम जानने की कोशिश करेंगे कि ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं। तो ऑर्गेनिज्म जो होता है is an individual form of life that is capable of growing. अगर हम किसी को ऑर्गेनिज्म बोलते हैं तो उसके अंदर दो तीन क्वालिटीज होनी चाहिए। Capable of growing, one, reproduction and have one और मोर सेल्स। तो ये तीन चीजें होंगी। अगर हम किसी एंटिटी को, किसी लिविंग बीइंग को अगर हम बोलते हैं ये एक ऑर्गेनिज्म है, तो उसके अंदर एक तो कैपेबिलिटी होनी चाहिए ग्रोथ की, वो ग्रो करना चाहिए। सेकेंड, उसके अंदर कैपेबिलिटी होनी चाहिए रिप्रोडक्शन की, मतलब अगर कोई, अ, किसी इंडिविजुअल को या किसी एंटिटी को ऑर्गेनिज्म बोला जाता है तो that organism should be capable of reproducing, चाहे वो किसी भी मेथड से करता है, लेकिन अगर वो अपने और प्रोजेनी को बना सकता है तो उसे ऑर्गेनिज्म कहेंगे। थर्ड, उसके अंदर एक या उससे ज़्यादा सेल्स होनी चाहिए। सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म भी होते हैं, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म भी होते हैं जिसके अंदर सिर्फ एक सेल होता है और बाकी के सारे जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके अंदर बहुत सारे सेल से मिलकर वो बने होते हैं। सेल्स क्या होते हैं, ये सब चीज़ें क्या होते हैं, ये हम धीरे-धीरे पढ़ेंगे। तो अगर हम किसी को ऑर्गेनिज्म कहते हैं तो ये तीन क्वालिटीज उसमें होने चाहिए। Animals, plants, bacteria are all organisms. तो इस वाले फोटोग्राफ में आप देख सकते हैं fish, spider, snail, frog, owl, tiger, monkey, मतलब ये सारे के सारे हनी बी, ये सब क्या हैं, ये ऑर्गेनिजम्स हैं। उसके अंदर वायरस भी आते हैं, उसके अंदर बैक्टीरियाज भी आते हैं, उसके अंदर फंगस भी आती है, उसके अंदर प्लांट्स भी आते हैं, उसके अंदर बर्ड्स भी आते हैं, उसके अंदर फिश भी आती है। तो ये सारे के सारे लोग मिलके बनाते हैं ऑर्गेनिजम्स। तो all these comes from pre existing cell. जो भी ऑर्गेनिज्म होंगे वो एक प्री एग्जिस्टिंग सेल से आते हैं। And multi cellular organism have specific cell for different function. देखिए, जो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होते हैं, जैसे कि आपको कुछ लोगों को याद होगा अमीबा के बारे में हम पढ़ते थे, अमीबा के बारे में पढ़ते थे, एक सिंगल सेल होती है और उसके अंदर एक न्यूक्लियस होता है और वो कैसे डिवाइड करता है, वो सेल लार्ज होती जाती है, वो बड़ी होती जाती है और फिर उसकी दो डिवीजन हो जाती हैं, दो सेल्स बन जाते हैं, है ना। इस तरीके से हमने अमीबा के बारे में पढ़ा था। तो बात क्या थी, वो एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म था। तो जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, जैसे कि ये सारे के सारे इस फोटोग्राफ में जो दिखाई दे रहे हैं, ये सारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, क्योंकि सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म बहुत कम है। तो जितने भी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं उन सारे ऑर्गेनिजम्स के अंदर स्पेसिफिक सेल होती हैं, स्पेसिफिक सेल्स होती हैं जो कि फॉर डिफरेंट फंक्शंस, उनका फंक्शन डिफाइंड होता है। जैसे कि अगर मैं ह्यूमन बींग्स की बात करती हूँ तो, अ, जो हमारी सेल्स की डिफ्रेंसिएशन हुई हुई है, मतलब हमारी अलग-अलग सेल्स जो है बॉडी की, उनके अंदर मॉडिफिकेशंस हुए हुए हैं, वो अलग-अलग काम करती हैं। अगर ब्रेन सेल्स की बात करते हैं, नर्व्स की बात करते हैं, नर्व्स की सेल अलग होती हैं as compare to blood vessels की बात करते हैं, उसके अंदर अलग तरीके की सेल्स है। फिर अगर हम बात करते हैं गैमीट्स की, जिसमें कि स्पर्म्स की और ओवम की बात करते हैं हम, तो उसकी सेल अलग होती है। तो वहाँ पे क्या होता है, डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करने के लिए अलग-अलग तरीके के सेल्स होते हैं। किसकी बात कर रही हूँ, ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बात करती हूँ। सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म में क्या होता है, अमीबा की तरह, मतलब एक ही सेल होती है, वही सारे फंक्शन परफॉर्म कर रही है। बट मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में क्या होता है, अलग-अलग सेल्स अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म करते हैं। इस बात के ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा एम्फेसिस दिया है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट बात है, ये आपको समझना पड़ेगा। उसी के बाद हम सब्सिक्वेंटली एडवांस चैप्टर्स करेंगे इसके ना। तो ये वाले चैप्टर को, क्लास सिक्स के इस बायो के चैप्टर को आपको समझना पड़ेगा कि अलग-अलग जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके अंदर स्पेसिफिक सेल्स होती हैं स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करने के लिए। Organism can also respond to stimulus, stimuli, grow and maintain homeostasis. तो अगर हम किसी इंडिविजुअल को ऑर्गेनिज्म कहते हैं तो वो क्या करता है, उसकी और क्वालिटीज बताई गई हैं, उसके अंदर रिस्पॉन्स देता है वो किसी भी स्टिमुलस के लिए। कुछ भी स्टिमुलस दिया आपने, उसको टच किया, हिट किया, तो या फिर अगर कोल्ड हुआ या गर्मी पड़ रही है तो वो उसके लिए रिस्पॉन्स देता है और ग्रो करता है, ये तो हमने पढ़ लिया। और मेंटेन करता है होम्योस्टेसिस। होम्योस्टेसिस क्या होता है कि आप अपने एनवायरनमेंट में शॉर्ट टर्म के बात, बात करते हैं तो उसे होम्योस्टेसिस कहते हैं। जैसे कि जो भी एनवायरनमेंट में आप जाते हैं वहां पे आपकी बॉडी अडेप्ट करना उसको शुरू करती है, उसे होम्योस्टेसिस कहते हैं। जैसे होम्योस्टेसिस का एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। अचानक से आप धूप में जा रहे हैं, धूप में खड़े हैं और धूप में बाहर से आप किसी अंधेरे कमरे में जाते हैं, तो जैसे ही आप थोड़े डार्क रूम के अंदर जाएंगे, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट डार्क नहीं होगा, थोड़ा डार्क होगा, तो क्या होता है आपको थोड़ी देर के लिए दिखाई नहीं देगा। तो वो दिखाई नहीं देगा, कुछ सेकंड्स कुछ मिनट्स लग जाएंगे जब आपको वापस दिखाई देना शुरू हो जाएगा। वो जो कुछ मिनट्स लगेंगे तो हमारी बॉडी उस टाइम पे होम्योस्टेसिस करती है, मतलब हमारी बॉडी जो हमारी प्यूपिल ऑफ द आई, जो हमारी आईज हैं, उसके, उसके अंदर जो, अ, श्रिंक हो गई थी, फिर वो, अ, वो एक्सपेंड करती हैं कि वो कम लाइट में भी देख पाए। तो ये होम्योस्टैटिक मैकेनिज्म होता है। अ, आगे वाली क्लासेस में हम इसके बारे में भी पढ़ेंगे।
फिर हम बात करते हैं हैबिटेट एंड एडेप्टेशन की। हैबिटेट क्या होता है? सबसे पहले ये जानने की कोशिश करिए हैबिटेट। हैबिटेट क्या होता है? Surroundings where organism live is called habitat. मतलब हैबिटेट का मतलब है जिस जगह पर आप रहते हैं, जिस जगह मतलब उसके चारों तरफ की जो जगह होगी उसको हम हैबिटेट बोलते हैं उस ऑर्गेनिज्म का। जैसे कि आप ये देखिए, दिस इज ग्रासलैंड है ये, तो ग्रासलैंड में यहाँ पे एलिफेंट रहता है, तो ये एलिफेंट का हैबिटेट है। नीचे ग्रास है, यहाँ पे ट्रीज हैं, टेम्परेचर जो है बिल्कुल थोड़ा मतलब वार्म की तरफ टेम्परेचर है, ठंडा टेम्परेचर नहीं है यहाँ पर, गर्म टेम्परेचर रहेगा, वहीं पे एलिफेंट रहते हैं। तो ये एलिफेंट का हैबिटेट जैसे इसमें दिखाया गया है। हर एक ऑर्गेनिज्म का हैबिटेट जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो organisms depend for their food, water, air, shelter and other needs on their habitat. मतलब जो आपका हैबिटेट होगा या किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो हैबिटेट होता है वो उस हैबिटेट के ऊपर डिपेंड होता है कुछ चीज़ों के लिए। क्या क्या वो चीज़ें होती हैं? वो उसका सबसे पहली चीज़ खाना, पानी, हवा, वो रहता है वहां पर, और अदर नीड्स, अदर नीड्स में बाकी की सारी नीड्स आती हैं, ठीक है। तो हैबिटेट क्या है? Surrounding. Habitat means dwelling place, a home, मतलब होम जिसको कहते हैं जहाँ पे आप रहते हैं। बहुत सारे सेम uh, हैबिटेट भी हो सकता है बहुत सारे ऑर्गेनिज्म का। जैसे कि अगर हम ये बोलेंगे कि ये एलिफेंट है तो इसी हैबिटेट में बहुत सारे और लोग रह रहे होंगे, कुछ बर्ड्स और रह रहे होंगे, कुछ और एनिमल्स रह रहे होंगे। ये हर्बीवोरस है तो कुछ कार्निवोरस भी इसी हैबिटेट में रह रहे हैं, है ना। कुछ कार्निवोरस इसी में रह रहे हैं, कुछ बर्ड्स इसी में रह रहे हैं, कुछ इंसेक्ट्स रह रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे चीज़ें जो हैं इसी सेम हैबिटेट में रहते हैं। तो बहुत सारे हैबिटेट्स, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म का हैबिटेट सेम कॉमन हो सकता है। तो हैबिटेट आप समझ गए, उसका सराउंडिंग एरिया। फिर अब हम बात करते हैं, इस स्लाइड में हम क्या बात करेंगे, sea and desert are very different surrounding and different kind of plants and animals lives in these two region. अब इसमें सी और डेजर्ट के बारे में बात की गई है। Two very different, two very different kinds of organism from desert and sea. देखो अगर अलग-अलग हैबिटेट की हम बात करते हैं तो वहां पे बिल्कुल अलग-अलग वैरायटी के एनिमल्स या ऑर्गेनिजम्स हमको मिलते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करती हूँ डेजर्ट की, तो डेजर्ट में मिलता है कैमल, और इसमें क्या मिलता है, सी में क्या मिलता है, फिश मिलेगी। The presence of specific feature or certain habits which enables a plant or an animal to live in its surrounding is called adaptation. देखो अब हम यहाँ पे फर्स्ट हमने हैबिटेट की बात की थी, अब मैं अडेप्टेशन की बात कर रही हूँ। तो अडेप्टेशन क्या होती है?
Uh, कोई कुछ स्पेसिफिक कंडीशन प्रेजेंट होंगी किसी हैबिटेट में, एक ऑर्गेनिज्म जिस हैबिटेट से बिलोंग करता है वहाँ पे कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस होती हैं। स्पेसिफिक कंडीशंस कैसी हो गई? स्पेसिफिक फीचर्स हो गए इन टर्म्स ऑफ क्या, कुछ भी हो सकते हैं, टेम्परेचर, रेनफॉल, है ना, ह्यूमिडिटी, मतलब कुछ भी इस तरीके के फैक्टर्स हो सकते हैं जो स्पेसिफिक होंगे उसी एरिया के। हो सकता है उस जगह पर बहुत लंबी लंबी घास हो, हो सकता है वहाँ पे बहुत ऊँचे ऊँचे पेड़ हों, हो सकता है वहाँ पे बहुत ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो। जो भी वहाँ पे फैक्टर होंगे स्पेसिफिक होंगे वो उस जगह के, उसकी वजह से क्या होता है वहाँ के रहने वाले एनिमल्स और प्लांट जो है वो अडेप्ट हो जाते हैं उस जगह पर। मैंने आपको होम्योस्टेसिस बताया था पहले वाले स्लाइड में, अब मैं आपको बता रही हूँ अडेप्टेशन के बारे में। अडेप्टेशन जो होता है वो एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस होता है, ठीक है। Different animals are adapted to their surroundings in different ways. अलग अलग तरीके से वो जो एनिमल्स या ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो अडेप्ट होते हैं। जैसे कि हम कुछ एग्जाम्पल्स की बात करते हैं, अभी देखो इसी में एग्जाम्पल आ रहा है नेक्स्ट स्लाइड में। अगर हम डेजर्ट की बात करते हैं, अगर मैं डेजर्ट की बात कर रही हूँ तो बॉडी स्ट्रक्चर ऑफ कैमल देखते हैं हम। अडेप्टेशन हुई हुई है कैमल क्योंकि डेजर्ट एरिया में रहता है। डेजर्ट एरिया क्या होता है? डेजर्ट उस जगह को कहते हैं जहां पे rainfall is less and evaporation is more. मतलब जहां पे बारिश कम होती है और पानी जो ऊपर जाता है, जो इवेपोरेशन होता है, जो नीचे वाला पानी भाप बन के उड़ जाता है, जो, जो भी पानी सरफेस पे होता है, अर्थ की सरफेस पे, वो भाप बन के उड़ जाता है, उसको बोलते हैं इवेपोरेशन। तो डेजर्ट वो एरियाज होते हैं जहाँ पे इवेपोरेशन ज़्यादा होती है और रेनफॉल कम होती है, तो उस जगह पर डेजर्ट बन जाते हैं क्योंकि वहाँ पे मॉइस्चर का लॉस हो रहा है, वहाँ पे जो नमी है वो उतनी नहीं है एटमॉस्फेयर में, वहाँ पे मॉइस्चर का लॉस होता जा रहा है, तो वहाँ पे पानी की कमी होती है। तो क्योंकि वहाँ पे पानी की कमी होती है तो वहाँ की सॉइल में भी पानी की कमी होती है, तो वहाँ पे सैंडी सॉइल होती है, मतलब रेत होती है वहाँ पर। तो उसमें रेत होने की वजह से वहाँ के एनिमल्स, वहाँ के प्लांट्स दोनों के दोनों अडेप्ट कर लेते हैं। तो हम पढ़ रहे हैं बॉडी स्ट्रक्चर ऑफ कैमल। ये एक अडेप्टेशन का एग्जाम्पल है क्योंकि वो लॉन्ग टर्म में ये एनिमल जो है डेजर्ट में रहता है, तो इस एनिमल के बॉडी में बहुत सारे अडेप्टेशंस हो जाते हैं, तो हम उन अडेप्टेशंस की बात कर रहे हैं। तो अगर आप कैमल को देखिए, कैमल का क्या होता है, लॉन्ग आईलैशेज होती हैं एंड थिन स्लिट नॉस्ट्रल्स। उसके नॉस्ट्रल्स जो होंगे वो थिन होंगे और उसकी आईलैशेज जो होती हैं वो बहुत लॉन्ग होती हैं। क्यों होती है लॉन्ग? क्योंकि वहां पे डेजर्ट वाले, जो डेजर्ट में क्या होता है, तूफान आते हैं रेत वाले, तो वो उससे बचने के लिए आई लैशेज उसकी उसको प्रोटेक्ट करती हैं सैंड से, जो मिट्टी उड़ती है वो उससे प्रोटेक्ट करती हैं। दूसरा, उसकी long, extremely long large intestine होती है। कैमल की इंटेस्टाइन बहुत लार्ज होती है। उस इंटेस्टाइन के लार्ज होने के वजह से क्या होता है, जो कैमल है एक तो बहुत कम यूरिन पास करता है, और दूसरा जो उसके कैमल के जो फीसिस होते हैं, मतलब जो वो एक्सक्रीट आउट करता है कैमल, वो भी बहुत ज़्यादा उसके अंदर क्या होता है, मॉइस्चर बिल्कुल नहीं होता, मतलब थिक उसके अंदर पानी नहीं होता बिल्कुल, क्योंकि वो उसकी लॉन्ग इंटेस्टाइन जो होगी सारा का सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगी, मतलब बॉडी से कुछ भी पानी बाहर वेस्ट नहीं होगा निकलने में। उसकी जो लेग्स होती हैं कैमल की वो बहुत लंबी होती हैं ताकि ये वाली जो हीट है सरफेस से वो उसको ना लगे, उसकी बॉडी उससे दूर रहे। उसके जो पैर होते हैं, ये वाले जो पैर, फुट जो होता है उसका, वो बहुत चौड़ा होता है, वो इसलिए होता है कि वो रेत में ना धंसे। ये सारी बातें हम लोग जानते भी हैं और हम फिर से देख रहे हैं। पैर इसका बहुत चौड़ा है, टांगें इसकी बहुत लंबी हैं, इसकी इंटेस्टाइन बहुत लंबी है ताकि जो भी उसके फीसेस होंगे वो बिल्कुल उसके अंदर पानी ना बचे, वो सारा का सारा एब्जॉर्ब हो जाए इंटेस्टाइन में। आई लैशेज भी लॉन्ग होती हैं। तो ये जो सारे बॉडी स्ट्रक्चर जो हैं ये इसको सर्वाइव करने में मदद करते हैं, क्योंकि डेजर्ट कंडीशन में सर्वाइव करना इट्स नॉट ईजी। तो ये सारे के सारे अडेप्टेशन जो होती हैं, और ये कैमल का हम्प होता है, ये डबल हम्प वाला कैमल है, ये जो कम हम्प होता है इसके अंदर भी वाटर स्टोर रहता है, तो यहाँ से भी वो फैट और वाटर जो यहाँ पे स्टोर करता है उसको यूज करता है जिस टाइम पे उसको पानी नहीं मिलता। एक्सक्री, हाँ ये भी मैंने आपको बता दिया, they excrete small amount of urine, their dung is dry. ठीक है, जो कैमल डंग होता है वो ड्राई होता है, मैंने आपको बता दिया, क्योंकि इसकी इंटेस्टाइन बहुत लॉन्ग होती है तो वहां से सारा पानी एब्जॉर्ब हो जाता है। तो ड्राई कैमल कैमल डंग जो होता है इट्स वेरी ड्राई। इसी वजह से ये सारे जो एडेप्टेशंस हैं, इसी वजह से कैमल जो है वो डेजर्ट में बिना पानी के सर्वाइव कर पाता है लॉन्ग टाइम के लिए। नेक्स्ट, अच्छा अभी मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ और बता देती हूँ, ये तो आपने एनिमल के बारे में बात कर लिया। दूसरा मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में दिखाया है जीरोफाइट्स के बारे में, इससे जो पहले वाला चैप्टर था उसके बारे में मैंने आपको बताया था। तो जीरोफाइट्स क्या होते हैं? जीरोफाइट्स जो होते थे वो प्लांट्स होते हैं जो कि डेजर्ट एरिया में पाए जाते हैं। मैंने आपको बताया था क्योंकि जो लीव्स होती थी उससे क्या होता था, लीव्स से होता था ट्रांसपिरेशन। ट्रांसपिरेशन क्या है? Loss of water from leaves. पानी जो है उड़ जाता है लीव्स के थ्रू, पानी उड़ जाता है एटमॉस्फेयर में। तो लीव्स जो होती हैं जीरोफाइट प्लांट्स की लीव्स जो होती हैं वो मॉडिफाई हो जाती हैं, नो लीव्स या फिर स्पाइंस बन जाते हैं, ठीक है, कांटे बन जाते हैं लीव्स की जगह पे, ताकि उसका वाटर लॉस बंद हो जाए। और फोटोसिंथेसिस फिर कहाँ से होता है, आप सोचेंगे लीव्स नहीं है तो फोटोसिंथेसिस कैसे होगा? तो फोटोसिंथेसिस जीरोफाइट्स के केस में कौन करता है? स्टेम। जीरोफाइट्स जो प्लांट्स होते हैं, कैक्टस जिसका एग्जाम्पल है, वहां पे स्टेम जो है वो फोटोसिंथेसिस करता है। ये मैंने सारी बातें आपको डिटेल में प्रीवियस लेक्चर्स में आपके साथ मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। Next we will talk about adaptation in case of fish. अगर हम फिश की बात करते हैं तो फिश की जो शेप होती है, ये देखिए ऐसे शेप होती है, यहाँ से भी पॉइंटेड है, यहाँ से भी पॉइंटेड है। तो ये जो शेप है ये वाटर को कट करने में, जब वो स्विम करती है फिश, जब तैरती है पानी में, तो ये वाली शेप जो है वाटर को कट करने में उसकी मदद करती है ताकि वो अच्छे से स्विमिंग कर पाए। Fish have slippery scales on their bodies. These scales protect fish And also protect, uh, help in easy movement. अब इसके ऊपर स्केल्स होते हैं, वही मैंने आपको बता दिया, वो बहुत स्लिपरी हैं तो वो उसको वाटर में अच्छे से फ्लो करने में विदाउट एनी फ्रिक्शन, कोई भी उसको रुकावट ना आए, आराम से वो तैर पाए, ये सारी अडेप्टेशंस होती हैं। Flat fins and tails that keeps them to change direction, जो इसकी टेल होगी और ये जो फ्लैट फिन होगा उससे डायरेक्शन चेंज कर लेती है, बैलेंस बना लेती है अपना। गिल्स होते हैं फिश के अंदर, हमारे अंदर क्या होते हैं, अगर फिश के अंदर गिल्स होते हैं तो हमारे अंदर होते हैं लंग्स। जो पानी में सांस लेते हैं उनके अंदर गिल्स होते हैं, जो पानी के बाहर रहते हैं, जो अर्थ पे रहते हैं उनके अंदर होते हैं लंग्स। तो गिल्स होते हैं फिश के अंदर, help them to use oxygen and dissolve in water. तो ये सारी फिश की अडेप्टेशन थी। उससे पहले मैंने आपको कैमल के अडेप्टेशन दिखाए थे, क्यों? क्योंकि कैमल डेजर्ट में रहता था और फिश कहाँ पे रहती है, पानी में रहती है, तो फिश के अडेप्टेशन ये हैं। तो दोनों एनिमल्स हैं, दोनों अलग-अलग हैबिटेट में रहते हैं, तो दोनों के अंदर अलग-अलग अडेप्टेशंस हुए हैं। फिर हम बात करेंगे plants and animals that live on the land are said to live in terrestrial habitat. ये तो हम जानते हैं। टेरेस्ट्रियल मतलब, जो टेरेस्ट्रियल का मतलब होता है अर्थ के सरफेस पे रहने वाले, टेरेस्ट्रियल अर्थ की सरफेस पे जो रहते हैं, जैसे कैमल रहता है, डियर रहता है, बियर रहता है, है ना, ये सब क्या है, ये जहाँ पे बहुत सारे रहते होंगे, ये सब क्या है, अर्थ की सरफेस पे रहते हैं। एक्वेटिक क्या होते हैं, जो पानी में रहते हैं, एक्वेटिक, एक्वेटिक क्या होते हैं, पानी में रहते हैं, है ना, तो टेरेस्ट्रियल होते हैं। Plants and animal that live on land they are called terrestrial. Some example of terrestrial habitats, अगर हम हैबिटेट्स की बात कर रहे हैं तो क्या क्या है, फॉरेस्ट, ये फॉरेस्ट है, ग्रासलैंड, ये ग्रासलैंड है, डेजर्ट एंड माउंटेन्स। तो ये सब क्या है, ये टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स के एग्जाम्पल है। अगर मैं आपसे बोलूं एक्वेटिक हैबिटेट्स के एग्जाम्पल बताओ, तो एक्वेटिक हैबिटेट्स के क्या एग्जाम्पल होंगे, ओशन, लेक, पॉन्ड, रिवर, ये सारे के सारे एक्वेटिक हैबिटेट्स के एग्जाम्पल होंगे। तो हम बात करते हैं the habitats of the plants and animals that live in, live in water are called aquatic habitat. अभी मैंने बता दिया आपको वो एक्वेटिक हैबिटेट, उसके एग्जाम्पल क्या होंगे, पॉन्ड, स्वैम्प, स्वैम्प क्या होती है, दलदल, लेक, झील, river and oceans are some example of aquatic habitat. अब आप ये देख लीजिए ये क्या है, ये क्या है, ये एक स्वैम्प है, ये एक वाटर बॉडी है, है ना, वेटलैंड भी बोल सकते हैं इसको। वेटलैंड में तो सारे आएंगे ना, तो ये वेटलैंड है। और ये क्या है, ये ओशन है, ओशनिक टर्टल है ये, ये समुद्र के अंदर रहने वाला कछुआ है, तो ये ओशन है। और ये क्या है, ये वेटलैंड है। There are large variation in forest, grassland, desert, coastal and mountain region located in different parts of the world. This is true for all aquatic habitats as well.
ये बता रहा है कि जिस तरीके से वेरिएशंस होते हैं टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में, उसी तरीके से वेरिएशंस पाए जाते हैं एक्वेटिक हैबिटेट में भी। सो, ये एक्वेटिक हैबिटेट था, अभी तक हमने देखा एक्वेटिक हैबिटेट और टेरेस्ट्रियल हैबिटेट। अगर मैं बात करती हूँ इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस क्या होते हैं, तो जो टेरेस्ट्रियल एनिमल होंगे उसके पास ब्रीदिंग के लिए क्या होगा, लंग्स होगा, इनके पास क्या होगा, एक्वेटिक में गिल्स होंगे। तो जो, जो टेरेस्ट्रियल एनिमल होंगे उनकी बॉडी में उसी तरीके के मॉडिफिकेशंस होते हैं जिस हैबिटेट में वो रहते हैं। तो ये दोनों हैबिटेट्स के बारे में हमने देख लिया। Now we will see about the living things such as plants and animals in an habitat are its biotic component. अच्छा, अब हम दो चीजों के बारे में पढ़ेंगे, बायोटिक कंपोनेंट के बारे में और एबायोटिक कंपोनेंट के बारे में। तो बायोटिक कंपोनेंट क्या होते हैं और एबायोटिक कंपोनेंट क्या होते हैं? तो बायोटिक कंपोनेंट वो होते हैं, बायो से आया है वर्ड, बायो का मतलब होता है लिविंग, है ना, तो बायो से आया है तो बायोटिक कंपोनेंट क्या होते हैं, जो कि लिविंग पार्ट जो जिसको इंक्लूड करेंगे ना, जैसे प्लांट्स हो गया, एनिमल्स हो गए, वो उसका बायोटिक कंपोनेंट बनाएगा। एबायोटिक कंपोनेंट क्या होगा, नॉन लिविंग थिंग्स, उसमें क्या आता है, रॉक्स, सॉइल, एयर, वाटर, ये सारे के सारे क्या बनाते हैं, एबायोटिक कंपोनेंट बनाते हैं। किसी भी हैबिटेट का दो कंपोनेंट्स होते हैं, बायोटिक एंड एबायोटिक। तो बायोटिक कंपोनेंट्स जो उसके लिविंग बींग्स होते हैं वो होते हैं, एबायोटिक कंपोनेंट वहां की जो नॉन लिविंग चीजें होती हैं जिनके अंदर जान नहीं है वो चीजें होती हैं, वो उसका एबायोटिक कंपोनेंट बनाती हैं। ये सारे उसके एग्जाम्पल हैं। सनलाइट और हीट को किसमें इंक्लूड करोगे, ऑब्वियसली एबायोटिक कंपोनेंट है, उसके अंदर जान नहीं है, है ना। तो अगर हम डिफरेंस देख लेते हैं दोनों में, बायोटिक कंपोनेंट और एबायोटिक कंपोनेंट में, food availability, temperature of the air, okay, ये स्पेशल एलिगेटर्स के केस में बताया गया है, ठीक है। These are some interesting facts की फूड अवेलेबिलिटी, अगर एलिगेटर के बायोटिक कंपोनेंट की बात करेंगे तो फिश, फ्रॉग, इनवर्टिब्रेट्स, और क्या आएगा, कंपटीशन आएगा, मतलब कि उसका बाकी के बाकी के कौन से एनिमल्स के साथ उसका कंपटीशन होता है। डिजीजेस, उसको कौन कौन से डिजीजेस हो सकते हैं, पैरासाइट्स कौन कौन से होते हैं उसके ऊपर, फ्लैटवॉर्म, प्लांट्स, प्लांट्स कौन कौन से और वहां पर होते हैं। एबायोटिक कंपोनेंट में क्या आएगा, temperature and air, temperature of air and water, climate कैसा है वहां का, मतलब ह्यूमिडिटी, सनलाइट कैसी है वहां पे, ऑक्सीजन कैसी है, पीएच एंड सैलिनिटी कैसी है। मतलब ये दिखाया गया है कि अगर हम एलिगेटर के हैबिटेट की बात करते हैं, एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम एलिगेटर के हैबिटेट की बात कर रहे हैं तो उसके बायोटिक कंपोनेंट कौन से हैं और एबायोटिक कंपोनेंट कौन से हैं, ये इस चार्ट में दिखाया गया है। तो बायोटिक कंपोनेंट उसका फूड जो वो खाता है, कंपटीशन कहाँ पे, डिजीजेस, पैरासाइट, प्लांट्स वहाँ पे कौन कौन से हैं। एबायोटिक कंपोनेंट में ये सारी चीजें आएंगी, टेम्परेचर, वाटर का, climate, sunlight, oxygen, pH, salinity, ये सारे के सारे एबायोटिक कंपोनेंट्स में आएंगे। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट अलग से बात बताई गई है नोट डाल के, एक्लेमेटाइजेशन के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो इसमें बताया गया है कुछ जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उसमें क्या होता है, शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में वो अपनी सराउंडिंग्स के साथ एडजस्ट होते हैं। तो स्मॉल चेंजेस जो उसमें होते हैं in, uh, in the body of a single organism, मतलब जो अडेप्टेशन था वो तो पूरी की पूरी स्पीशीज वहां की मॉडिफाई हो जाती हैं, बट एक्लेमेटाइजेशन होता है सिंगल ऑर्गेनिज्म में। Small changes that take place in the body of a single organism over a short period to overcome small problems due to change in the surroundings are called acclimatization. These changes are different from the adaptation that takes place over thousands of years. पहली बात तो आपको ये समझना पड़ेगा एक्लेमेटाइजेशन एंड अडेप्टेशन में डिफरेंस क्या है। अडेप्टेशन जो होता है वो पूरे के पूरे स्पीशीज में होता है और वो एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है। अडेप्टेशन की मैं बात करूंगी तो क्या है, ये लॉन्ग टर्म है और पूरे स्पीशीज इन्वॉल्व है। एक्लेमेटाइजेशन है शॉर्ट टर्म है और एक इंडिविजुअल के बारे में बात हो रही है, तो ये दोनों में डिफरेंस है। जैसे कि केमिकल ट्रीटमेंट अगर आपने दे दिया इसको तो क्या होगा, इसमें ग्रोथ हो जाएगा। अगर इस प्लांट को अगर आपने केमिकल ट्रीट कर दिया तो इसमें ग्रोथ हो जाएगा, है ना। ये दिखाया जाए एक्लेमेटाइजेशन प्रोसेस इन प्लांट, मतलब आप ये देख लीजिएगा चार्ट में, मतलब एक्लेमेटाइजेशन और एडेप्टेशन में पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है और एक शॉर्ट टर्म प्रोसेस है। अडेप्टेशन जो होता है वो पूरी की पूरी स्पीशीज में होता है, but acclimatization is done in only किसी एक इंडिविजुअल, अ, उसकी बात हो रही है, ऑर्गेनिज्म की, ठीक है। एडिशनली मैंने यहाँ पे ये लिख दिया था। ओके, अभी हम लेकिन पढ़ रहे थे बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स के बारे में। तो एबायोटिक फैक्टर्स जो होते हैं लाइक एयर, वाटर, लाइट, ये are very important for growth of the plant. Adaptation does not take place in short time, वो थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स लग जाते हैं उसमें। Those animal which can not adapt to these changes die out and only the adapted ones survive. तो ये क्या है, ये तो डार्विन का भी थ्योरी है। डार्विन का थ्योरी भी यही कहता है ना, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। क्या बोलता है ये, जो सबसे फिट होगा वही सर्वाइव करेगा, मतलब जो अडेप्ट कर जाएगा अपने उस हैबिटेट के लिए, इसके साथ साथ जो अडेप्ट कर जाएगा वही सर्वाइव करेगा। मतलब अगर कोई ऑर्गेनिजम्स डेजर्ट में रहते हैं तो उनको डेजर्ट की कंडीशन के अकॉर्डिंग अपने आप को अडेप्ट करना पड़ेगा। अगर कोई जीरो डिग्री पे रहता है, जैसे एस्कीमोज हैं या फिर जैसे कि, अ, पोलर बियर है, वो वहां की कंडीशन के अकॉर्डिंग अडेप्ट हो गए अपने आप को, उन्होंने अडेप्ट कर लिया तो वो वहां पे सर्वाइव कर पाए। जो स्पीशी उस टाइम पे अडेप्ट नहीं कर पाई होंगी, जो अपने चेंजिंग हैबिटेट के अकॉर्डिंग अपने आप को बदल नहीं पाई तो वो सारी स्पीशीज खत्म हो गई। जो स्पीशीज के जितने ऑर्गेनिजम्स ने अपने आप को चेंज कर लिया चेंजिंग एनवायरमेंटल कंडीशन के साथ, वो लोग सर्वाइव कर गए। This theory is given by Charles Darwin also, उसको बोलते थे सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, जिसके बारे में डिटेल में हम सीनियर क्लासेस में पढ़ेंगे। अभी आप एक बार देख लीजिए रेन फॉरेस्ट एनिमल की अडेप्टेशन देख लीजिए यहाँ पर। Large rodent on earth capybara, the capybara can weigh sixty two ये sixty to one forty L B S. Capybara जो होता है वो एक्सीलेंट स्विमर्स होते हैं और ये अंडर वाटर, देखो ये इनकी क्या होती है, ये स्विमर्स भी और अंडर वाटर अपने आप को पाँच पाँच मिनट तक बचा लेते हैं ताकि वो प्रेडेटर्स को अवॉइड कर पाएँ। इन्होंने क्या अडेप्टेशन की है, जो इनकी आईज जो थी एकदम टॉप पे चली गई है, ये देखो ये इनकी अडेप्टेशन है। Eyes, ear, they their eyes, ears and nostrils are on the top of the head. देखो अगर आप ये लाइन खींचते हैं आईज, ईयर, नॉस्ट्रिल्स, ये सब टॉप ऑफ द हेड पर है। मतलब कि कहने का मतलब क्या है, ये पानी के अंदर भी रहते हुए रोडेंट है वैसे तो ये, लेकिन फिर भी ये पानी के नीचे जाके भी रह सकता है क्योंकि इसने अपनी आंखें, इसकी नोज और इसकी जो ईयर्स हैं वो पानी के ऊपर रहेगा, पूरी बॉडी नीचे रहेगी, तो इतना ज़्यादा विजिबल नहीं होगा अगर कोई प्रेडेटर आता है तो। और साथ में ये पाँच पाँच मिनट तक पानी के अंदर अपनी सांस भी रोक पाता है। मतलब दिस इज अ एग्जाम्पल कि लोग अडेप्टेशन किस तरीके से करते हैं। अडेप्टेशन कर करके मतलब इसने अपने कान, आंख और नाक को एकदम अपनी टॉप ऑफ द बॉडी पे ले आया। ये इसकी बचने के लिए अडेप्टेशन थी। ओके, अभी तक हमने यहाँ पर बात किया है अबाउट द ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं और उनके हैबिटेट को क्या होता है हैबिटेट, और हमने बात किया टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक हैबिटेट के बारे में डिफरेंस भी देखा हमने। हमने बात किया अडेप्टेशन क्या होती है, हमने देखा कि एक्लेमेटाइजेशन भी आ, क्या होता है, हमने ये सब के बीच में डिफरेंस भी देखा। तो अब हम चल रहे हैं थोड़ा सा आगे इसी चैप्टर में, तो हम अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे डिफरेंट हैबिटेट्स के बारे में। तो डिफरेंट डिफरेंट हैबिटेट्स के हम बारे में पढ़ेंगे। तो हम टेरेस्ट्रियल हैबिटेट मैंने आपको बताया था दो तरीके के मेन थे, हमने पढ़ देखे थे टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक देखे थे। तो टेरेस्ट्रियल में हम बात करते हैं, टेरेस्ट्रियल में भी बहुत सारे वेरिएशन है। तो अगर हम डेजर्ट की बात करते हैं तो डेजर्ट एनिमल में क्या क्या आता था, रैट, स्नेक। देखो एक तो हमने कैमल पढ़ा था जिसके पास लंबी लंबी टांगे थी, दूसरा था रैट्स और स्नेक। अब डेजर्ट के सारे लोग तो कैमल जैसे नहीं है ना कि भाई सबके पास ही लंबी टांगे हैं, सबके पास ही बहुत लंबी इंटेस्टाइन है, बहुत सब सबके पास गद्देदार पैर है, नहीं, सबके साथ ऐसा नहीं है। कैमल के सिवा भी वहाँ पे डेजर्ट के अंदर बहुत सारे और ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, जैसे कि स्नेक्स रहते हैं, जैसे कि रैट्स रहते हैं। अब ये लोग रहते हैं तो अब ये कैसे जिंदा रहते हैं? ये जिंदा रहते हैं, ये बरोज में रहते हैं। मतलब बरोज क्या होते हैं, नीचे नीचे वो बिल बना लेते हैं, जमीन के नीचे नीचे डेजर्ट के नीचे जाके वो बिल बना लेते हैं, और जब गर्मी पड़ती है तो अपने बिल में चले जाते हैं और उसी के अंदर रहते हैं डे टाइम में, और जब रात होती है तब वो उसमें अपने बरोज में से बाहर आते हैं, तब अपने शिकार पे निकलते हैं या सब कुछ, ठीक है।
तो वो बरोज में रहना शुरू कर देते। तो उन्होंने क्या अडेप्ट किया, अपने आप को अलग तरीके से अडेप्ट कर लिया, उन्होंने बरोज में रहना शुरू कर दिया। डेजर्ट प्लांट मैंने बताया था, lose very little water through transpiration, मैंने आपको बता दिया था ट्रांसपीरेशन के थ्रू वो वाटर अपना लॉस को, सारे लॉस को बचा लेते हैं। कैसे? क्योंकि उनमें लीव्स की मॉडिफिकेशन हो जाती है या लीव्स होते ही नहीं है। The leaves in the desert plants are either absent, very small और they present in the shape of spines. ये मैं आपको आगे वाले स्लाइड में बता चुकी हूँ। This helps in reducing loss of water from the leaves through transpiration. The leaf-like structure in cactus, photosynthesis in these plants is usually carried out by stem. तो हम ये वाली सारी बातें जान चुके हैं ऑलरेडी, बट ठीक है, ये हमारा रिविजन हो रहा है। तो आपने देखा कि जो डेजर्ट हैबिटेट है उसके अंदर अलग-अलग एनिमल अलग-अलग तरीके से अपनी मॉडिफिकेशन करते हैं, जिसको अडेप्टेशन हम बोलते हैं। प्लांट्स अलग तरीके से अडेप्टेशन करते हैं, एनिमल्स अलग तरीके से करते हैं, स्मॉल स्मॉल रोडेंट्स वो जमीन के नीचे चले जाते हैं। Fine. The stem is also covered with thick waxy layer which helps in retaining water. Most desert plants have roots that go very deep into the soil for absorbing water. तो देखो अब आप इसमें देखिए स्टेम क्या हो गया, इसका स्टेम ग्रीन हो गया, तो स्टेम से ही फोटोसिंथेसिस होना शुरू हो जाता है। और उसके ऊपर क्या होता है, एक वैक्सी लेयर, मतलब बहुत मोटी सी लेयर होती है, जो किस लिए होती है, वो वाटर को रिटेन करने के लिए, ताकि ट्रांसपीरेशन से लॉस भी ना हो। और क्या होता है, इनकी रूट्स जो होती हैं, अब देखो इनको पानी जो खींचना है वो बहुत ज़्यादा नीचे से खींचना है ना, क्योंकि डेजर्ट है भाई, डेजर्ट वाली सॉइल है, ऊपर ऊपर पानी तो नहीं होगा, तो पानी बहुत नीचे होगा। तो इनकी जो रूट्स होती हैं इन प्लांट्स की, वो बहुत ज़्यादा डीप होती हैं, ताकि वो डीप नीचे तक जाकर ज़मीन में जहाँ पे पानी है वहाँ से पानी खींच लेती हैं। एज कंपेयर टू, अगर हम इनको कंपेयर करेंगे नॉर्मल जगह के प्लांट्स से, तो नॉर्मल जगह के प्लांट्स की जितनी डीप रूट होती है इनकी उनसे ज़्यादा डीप होती है, क्योंकि पानी और ज़्यादा डीप है। तो ये इनकी अडेप्टेशंस हैं। Spiny leaves, green colour stem, deep roots, these are examples. अगर एग्जाम, एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा इस टॉपिक से रिलेटेड, तो ऐसे दे दिया जाएगा, आपको तीन चार स्टेटमेंट दे दिए जाएँगे कि भाई अगर डेजर्ट प्लांट की बात मैं करती हूँ, desert plants have very small roots, desert plant have spiny, spine like leaves, desert plant, uh, are, uh, mostly not green in colour, stem जो होता है ग्रीन नहीं है, ऐसा कुछ दे दिया जाएगा। तो आप झट से समझ जाओगे कि नहीं, स्टेम ग्रीन होता है, लीव स्पाइन जैसी होती है, रूट्स डीप होती हैं, ये आपको अच्छे से पता है। तो you can eliminate those statement, क्योंकि आप जान चुके हो कि डेजर्ट प्लांट के अंदर किस तरीके के मॉडिफिकेशन होते हैं। अब ये डेजर्ट एनिमल जो बरोज बना देते हैं, चूहे जो चूहे स्नेक ही क्या करते हैं, नीचे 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 खोद देते हैं और ये उसके नीचे जाके बैठते हैं डे टाइम में। रात होती है तो ये ऊपर आते हैं और फिर इनको अपना जो भी शिकार विकार करना है वो सब करते हैं। अभी तक आपने देखा, अ, डेजर्ट हैबिटेट के बारे में, तो now we will see about the mountainous region. अब हम पहाड़ों की बात करेंगे कि पहाड़ों पे कैसा हैबिटेट होता है, वहाँ पे क्या-क्या मॉडिफिकेशंस होते हैं। तो हम माउंटेन रीजन की बात करेंगे अब। These habitats are normally very cold. ये जो माउंटेन रीजन में क्या होगा, अब पहाड़ों की बात हो रही है तो पहाड़ों में क्या होता है, पहाड़ जो होते हैं अर्थ की सरफेस से काफी ऊपर होते हैं, ठीक है। तो अब ये ऊपर होते हैं, जैसे जैसे अर्थ की सरफेस से ऊपर जाते हैं तो टेम्परेचर कम होता जाता है। अगर हम किसकी बात करते हैं, ट्रोफोस्फीयर की बात करते हैं, तो टेम्परेचर ऊपर जाते जाते कम होता जाएगा। अब जिन लोगों को लग रहा है कि व्हाट इज ट्रोफोस्फीयर, तो हम ज्योग्राफी का जैसे ही पोर्शन आएगा तो हम उसमें डिस्कस करेंगे, डोंट वरी। तो ट्रोफोस जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं कोल्ड होता जा रहा है, तो माउंटेन रीजन में क्या होता है, वेरी कोल्ड, विंडी। तो इन सम एरिया स्नोफॉल में टेक प्लेस, ठीक है, ये, अ, बर्फ भी पड़ती है। तो यहाँ के ट्रीज में मॉडिफिकेशन होती है। इनके ट्रीज की क्या मॉडिफिकेशन होती है, एक बार मैं आप पहले आपको फोटो दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये इनके ट्रीज का मॉडिफिकेशन है। क्या मॉडिफिकेशन है, ये क्या होते हैं, लीव्स जो होंगी उसकी स्मॉल होंगी, छोटी छोटी लीव्स होती हैं। और क्या होता है, they have tough covered seed. जो उनके आप सीड्स देखेंगे ना, उनके ऊपर बहुत ही ज्यादा टफ जो होता है थिक कोट होता है, तो ये उनका मॉडिफिकेशन होता है। रूट्स जो होते हैं ग्रोज वेरी डीप, ताकि डीप किस लिए होते हैं, ताकि अगर तेज हवा चलती है तो वो डी रूट ना हो जाए, वो उखड़ ना जाए, क्योंकि बहुत हवा चलती है तो इनके रूट्स बहुत डीप होते हैं। और ट्रीज जो होते हैं वो ट्रायंगुलर शेप में ग्रो होते हैं, ये देख लीजिए आप, ट्रायंगुलर शेप में ग्रो होते हैं ताकि कुछ भी बर्फ पड़ती है वो नीचे गिर जाए। लीव्स छोटी छोटी होती हैं ताकि उनके ऊपर बर्फ ना जमे, छोटी छोटी स्पाइन जैसे लीव्स होती हैं पतले पतले, तो उस किस लिए, ताकि उनके ऊपर बर्फ ना जमे। रूट्स जो होते हैं वो क्या होंगे, डीप होंगे। तो ये आप देख लीजिए, लॉजिक आ रहा है इसमें साथ में, क्योंकि बहुत तेज हवा चलती है तो इसलिए रूट्स डीप होते हैं। मान लीजिए अगर आपसे फिर से स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन आ जाता है कि भाई अगर माउंटेन रीजन के अगर जो प्लांट्स होते हैं या ट्रीज होते हैं उनके अंदर क्या-क्या मॉडिफिकेशन होता है, उनके रूट्स जो होते हैं शैलो होते हैं, नो, उनके डीप रूट्स होंगे क्योंकि उनको हवा से भी बचना है। ये कोन शेप क्यों होते हैं ये आप समझ गए, क्योंकि वहाँ पे बहुत बर्फ पड़ती है तो बर्फ ना जमे। तो क्या हो गया, नॉर्मली क्या थे ये, कोन शेप थे, स्लोपिंग ब्रांचेस थी, leaves of these trees are needle like, ताकि उनके ऊपर बर्फ ना जमे, है ना। बड़ी पत्तियाँ होंगी तो उसके ऊपर बर्फ चिपक जाएगी, इनकी पत्तियाँ नीडल जैसी होती हैं पतली पतली, तो इसके ऊपर बर्फ नहीं टिकती है, नीचे गिर जाती है। तो this help the rain water and snow to slide off easily, बता दिया मैंने। तो ये वाले ट्रीज की जो अडेप्टेशन है बिल्कुल डिफरेंट है, किसके अडेप्टेशन से, डेजर्ट वाले ट्रीज की अडेप्टेशन से एकदम डिफरेंट अडेप्टेशन है माउंटेन रीजन के ट्रीज की, ठीक है। ये हमने वाली स्लाइड डिस्कस कर ली। अब आप देखिए, ये तो ट्रीज की बात थी। अब एनिमल्स में क्या होता है, एनिमल जो होंगे वहां के माउंटेन रीजन के एनिमल हैं वो भी तो बहुत ठंडी में रह रहे हैं ना, एज कंपेयर टू प्लेन्स, जो, अ, मैदानी इलाके हैं उसके कंपैरिजन में जो माउंटेन जगह पे रहते हैं एनिमल्स वो ज्यादा ठंडी जगह पे रहते हैं। तो ठंडी जगह पे रहने से वो क्या-क्या अडेप्टेशन करते हैं, उनके अंदर अडेप्टेशन होता है कि उनकी स्किन जो होती है थिक होती है बहुत, ताकि थिक स्किन की क्यों होती है, अब मैंने आपको याद करिए चैप्टर नंबर आई थिंक 2, वहां पे मैंने बताया था कि जो फैट की जो लेयर है वो सिर्फ और सिर्फ आपको आपके ऑर्गन्स को भी बचाती है, शॉक एब्जॉर्बर का काम करती है। जो फैट होती है वो शॉक एब्जॉर्बर का काम करती है एक तो, और दूसरा क्या काम करती थी, वो हीट लॉस को बचाती है। ठंडी जगह में आपकी बॉडी से हीट का लॉस नहीं होगा। जो आपके शरीर की जो गर्मी है वो एटमॉस्फेयर, क्योंकि बाहर बहुत ठंडा है, तो अगर आपकी थिक फैट वाली स्किन होगी तो क्या होगा, वो हीट लॉस को बचाएगी। तो यहाँ के एनिमल्स की थिक फैट वाली स्किन होती है, फर होता है। फर क्या करता है, फर भी ठंड से बचाता है, वो एक ब्लैंकेट की तरह, कंबल की तरह काम करता है। अब इनको कंबल कौन देगा, तो इनको तो भगवान कंबल दे के भेजता है, वो इनको फर लगा के भेजता है कि जाओ भाई मैं तुमको ब्लैंकेट के साथ भेज रहा हूँ, तो तुमको ठंडी भी नहीं लगेगी। तो भगवान ने इनको फर लगा के भेजा और इनकी स्किन भी मोटी होती है, वो अडेप्टेशन है इनकी। आप कभी भी देखिएगा, अगर आप माउंटेन रीजन पे जाते हैं, कभी भी पहाड़ों में जाते हैं, तो जो वहाँ के डॉग्स होते हैं, तो आप देखिएगा वो प्लेन एरिया के डॉग से काफ़ी मोटे आपको नजर आएंगे। उनका फर भी मोटा होता है और उनकी स्किन के नीचे फैट जमा रहता है। वो उनकी अडेप्टेशन है क्योंकि वो वहाँ पे ठंडे इलाके में रहते हैं। ठीक है, तो ये आपने जान लिया माउंटेन रीजन में कैसे अडेप्टेशन होता है। फिर हम बात करते हैं ग्रासलैंड्स की। ग्रासलैंड मतलब जो घास के मैदान है वहां पे क्या होता है। अब घास के मैदान की अगर मैं बात करती हूँ तो first I will show you. तो ये घास के मैदान के एनिमल्स हैं, देखिए, है ना। तो घास के मैदान में क्या होता है, ये घास के मैदान की अडेप्टेशन है। तो हम पढ़ते हैं, एक मिनट स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं। तो घास के मैदानों में क्या होता है, अब आप देखिए कि वहां पे बहुत लार्ज लीव्स होती हैं, ट्रीज ग्रोज लार्ज लीव्स। अभी तक हमने क्या देखा, डेजर्ट में देखा वहां पे लीव्स होंगी नहीं या स्पाइनी लीव्स होंगी कांटे जैसी। हमने देखा माउंटेन रीजन में लीव्स होंगी लेकिन कोन शेप का ट्री होगा और उसकी लीव्स होंगी निडल की तरह ताकि बर्फ ना जमे। अब देखिए ग्रासलैंड की बात आ गई, खेत वो घास के मैदान आ गए। अब घास के मैदान में क्या होता है, लार्ज लीव्स होती हैं, किस लिए, to absorb most possible light during the growing season. अब वहां पे घास के मैदान वो जगह हैं जहां पे बहुत सारे कंपटीशन में रहते हैं प्लांट्स, है ना, तो ताकि वो बहुत सारी लाइट को अब्जॉर्ब कर पाए, इसलिए उनकी बड़ी बड़ी पत्तियां होती हैं। These plants have to survive in cold as well as dry weather condition. अब जब हम ज्योग्राफी के लेक्चर्स पढ़ना शुरू करेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी कि घास के मैदान कौन सी जगहों में होते हैं। वो ठंडी जगहों में भी ठंडी भी पड़ती है, वहाँ पे गर्मी भी पड़ती है। क्लाइमेटिकली वो इस तरीके से पोजीशन होते हैं कि वहाँ का क्लाइमेट ऐसा होता है। तो ये प्लांट्स को सर्वाइव करना पड़ता है दोनों ही क्लाइमेट में। तो grassland animal can be found in all continents except Africa. तो देखो ये एक एडिशनल इंफॉर्मेशन था, एंटार्क्टिका को छोड़ के, एक्सेप्ट एंटार्क्टिका, सॉरी, एंटार्क्टिका को छोड़ के बाकी सारी जगहों पर क्या मिलते हैं, ग्रासलैंड एनिमल मिलते हैं। अंटार्कटिका तो पूरा जमा हुआ है, पता ही है आपको, पोल्स पे।
दोनों पोल्स जमे हुए हैं तो अंटार्कटिका भी जमा हुआ है। Grassland features a unique and diverse climate which provides a home for some of the most strange and distinct animals. अब आपने जब भी कभी देखा होगा, सफारी की बात करते हैं, जंगल सफारी, आपने यहाँ बड़े-बड़े जिराफ, हाथी, जेब्रा, लॉयन ये सब देखते हैं अगर आप, तो वो पता है कहाँ पे शूट हुए होते हैं, वो सबके सब हैं ग्रासलैंड, मतलब वो घास के मैदानों में रहते हैं। तो घास के मैदानों में बहुत ही डाइवर्स, मतलब बहुत वेराइटी ऑफ एनिम क्लाइमेट है, तो बहुत वेराइटी ऑफ एनिमल्स हमको मिलते हैं। Adaptation of animal and plants. One of the most striking physical adaptation of grassland animal is the modification of their set of teeth. उनके दांत मॉडिफाई हो जाते हैं, ये उनके काफी दांत में भी मॉडिफाई, हर तरीके के अ, वो होते हैं। अब आप इस वाले चार्ट में देखो एनिमल्स में, अच्छा ये कुछ फैक्ट्स लिखे हुए हैं। 40% of the animals in the grassland are mammals. Mammals होते हैं। अब मैमल्स क्या होते हैं, क्योंकि हम क्लास सिक्स की बा, बात कर रहे हैं तो मैं बता देती हूँ। मैमल्स होता है animals which give birth to young ones, मतलब जो एग्स नहीं देते, जो उनके यंग वंस होते हैं, जैसे कि ह्यूमंस, जैसे कि बाकी के सारे कैटल्स, ये सब एग्स नहीं देते हैं ना, तो ये मैमल्स हैं जिनके पास एक तो ये यंग वंस को देते हैं, दूसरा मैमरी ग्लैंड्स होते हैं, मतलब ये अपने बच्चों को फीड करते हैं थ्रू देयर मैमरी ग्लैंड्स, है ना। तो ये इनको मैमल्स कहा जाता है। तो मैमल्स को कौन से टाइप के एनिमल्स को कहा जाता है? उस टाइप के एनिमल्स जो कि अपने बच्चों को दे, जन्म देते हैं, इंस्टेड ऑफ गिविंग, uh, uh, एग्स, वो एग्स नहीं देते, वो बच्चों को जन्म देते हैं। सेकेंडली उनके पास मेमोरी ग्लैंड्स होते हैं अपने बच्चों को फीड करने के लिए, तो उनको एनिमल्स बोलते हैं। तो अर्थ पे जो है 40% से ज्यादा जो है क्या है, मैमल्स हैं। तो अब ये एनिमल ग्रासलैंड में कौन-कौन से एनिमल्स होते हैं ये आप देख लीजिए। बिसन होता है, एंटीलॉप होता है, ये डॉग्स होते हैं, वुल्फ्स होते हैं, लॉयन होता है, जीब्रा होता है, कोयोटोज होते हैं, जिराफ होते हैं, बेबून, एलिफेंट, ये सारे के सारे जो होते हैं ग्रासलैंड के एनिमल्स होते हैं। साथ में अडेप्टेशंस क्या होती हैं ये देखते हैं हम। Adaptations, what adaptation helps grassland plants survive. देखो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इसमें से ही क्वेश्चन आएगा। तो अब आप ये देख लो अडेप्टेशंस में क्या होता है, इनके डीप रूट्स होंगे that work like a sponge. जो भी ग्रासलैंड के प्लांट्स होते हैं उनके अंदर डीप रूट्स होंगे। Deep roots can survive fires. अब डीप रूट्स, यहाँ पे डीप रूट्स क्या कर रहे हैं, माउंटेन में डीप रूट्स से हवा से बचा रहे थे, डेजर्ट में डीप रूट्स से पानी निकाल रहे थे नीचे से। यहाँ डीप रूट्स क्या कर रहे हैं, यहाँ पे डीप रूट्स जो होते हैं, डीप रूट्स इनको जंगल में जो आग लगती है उससे बचाते हैं।
Only grow leaves during the wet season, जब, जब यहाँ पे बारिश पड़ती है तब इन यहाँ पे पत्तियां निकलती हैं। फायर रेजिस्टेंट बार्क, जो इनकी जो बार्क होती है ना, ये फायर रेजिस्टेंट बना लेते हैं। Thick trunk to store water, इनका बड़ा बड़ा चौड़े चौड़े तने होते हैं ताकि उसके अंदर पानी। जब भी जो ग्रासलैंड होती हैं वहाँ पे आग लगती है, जंगल वाली आग जो बोलते हैं, उसकी वजह से ऊपर वाली घास जल जाती है most of the time, trees भी जल जाते हैं। तो ये जो ट्री वापस रीग्रो कैसे करते हैं, क्योंकि उसकी रूट्स इतनी ज़्यादा डीप चली गई थी तो वो वहाँ से रीग्रो कर लेते हैं कई बार। Fine, so these are the, uh, different kinds of habitats. ये हमने अभी तक ये सारे हैबिटेट्स के बारे में पढ़ा है। आई होप आपको अभी तक समझ में आया होगा। Uh, we will discuss this chapter only in the second part also. ये थोड़ा बड़ा चैप्टर है, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अभी तक जो हमने पढ़ा अभी, uh, अबाउट द हैबिटेट, अभी हमने अडेप्टेशन के बारे में पढ़ा, एक्लेमेटाइजेशन के बारे में पढ़ा, हमने डिफरेंट डिफरेंट तरीके के हैबिटेट्स के बारे में पढ़ा, उसमें क्या-क्या डिफरेंसेस हैं हमने ये भी देखा। तो इस चैप्टर के स्लाइड्स को, अ, लेने के लिए आप इसकी पीडीएफ फाइल को देने के लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने इसके पहले वाले चैप्टर्स को नहीं देखा है तो वहाँ उस टेलीग्राम चैनल पे उसके लिंक्स भी दिए गए होंगे चैप्टर्स के, आप उनको भी देख सकते हैं। अ, और इस चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट को हम सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे। Thank you so much. I hope आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा and best of luck for your preparation.